आप सभी का स्वागत है SUCCESS KEY98 में। आपका जो एग्जाम है एनटीपीसी का, वो आपका 28 दिसंबर से जो है वो स्टार्ट है, जैसे आप सभी लोग जानते होंगे। आज के दिन सारा दिन जो है ना, जितना भी करंट अफेयर आपका पेंडिंग है वो सारे दिन में आपका करंट अफेयर जो है वो आपका अप टू डेट कर दूंगा। और परसों से जो क्लास का शेड्यूल आप क्या कर सकते हैं, लास्ट के 20 दिन में क्या कर सकते हैं, और जो भी मॉक टेस्ट के लिए बोल रहे हैं ना, जो भी एप्लीकेशन के ऊपर है, आज शाम से या परसों सुबह से आपको मॉक टेस्ट करंट अफेयर का फुल मॉक टेस्ट आपको एप्लीकेशन के ऊपर देखने को मिलेगा। और आज कवर करेंगे हम सभी 8 से 13 नवंबर के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर। और एक बात, लास्ट के 3 महीने का करंट अफेयर कम से कम बहुत अच्छे तरीके से आप सभी पढ़कर जाओ, एक भी क्वेश्चन आप सभी कम से कम छोड़ना मत, ठीक है, क्योंकि करंट अफेयर एक ऐसा टॉपिक है जहां पर आप बहुत अच्छा स्कोर कर सकते हैं। क्लास को स्टार्ट करते हैं। और एक बात, इसका सारा PDF आपको टेलीग्राम के ऊपर मिल जाएगा। टेलीग्राम के चैनल का नाम है आपका SUCCESS KEY98, और पूरा शेड्यूल, पूरा प्लानिंग आपका रेडी है। परसों से क्लास कैसे चलेगा, स्टैटिक जीके हो, मैथ के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो, Reasoning का हो, सब क्लास परसों से आपका अप टू डेट जो है वो स्टार्ट हो जाएगा। क्लास थोड़ा फटाफट कराऊंगा क्योंकि 5-5 6-6 दिन का करंट अफेयर जो है वो कवर करना है, तो थोड़ा स्पीड में करूंगा, लेकिन question cut to cut clear करवाते हुए। पहला क्वेश्चन हमारे सामने, फेसबुक ने किस वैश्विक खेल महासंघ के आधिकारिक पेज को हटा दिया था? यानी फेसबुक के ऊपर आपने देखा होगा अलग-अलग संगठन का अलग-अलग जो भी फेमस खिलाड़ी हैं या एक्टर हैं, सबके पेज होते हैं, पर्सनल पेज। उसमें से ना जो आईएसएसएफ यानी इंटरनेशनल शूटिंग स्पोर्ट फेडरेशन का जो पेज है वो फेसबुक ने हटा दिया था, ठीक है। तो याद रखिएगा, एग्जाम में अगर पूछेगा फेसबुक ने हाल फिलहाल में किस खेल महासंघ का पेज को हटा दिया था अपने जो प्लेटफॉर्म से, तो आप क्या बोलिएगा, इंटरनेशनल शूटिंग स्पोर्ट फेडरेशन का। और एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछेगा कि इसका हेडक्वार्टर कहां पर है आपका, तो वो आपका जर्मनी में, और इसके हेड कौन है आपका, व्लादिमीर लिसिन, ये भी आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन हमारे सामने, गिनी के राष्ट्रपति के रूप में अपना तीसरा कार्यकाल किसने संभाला है? यानी लगातार तीसरा साल गयाना का यानी गिनी का राष्ट्रपति किसे चुना गया है, कौन है ये? तो अल्फा कोंडे, ऑप्शन नंबर हमारा डी। और एक बात, गयाना का जो कैपिटल राजधानी है वो क्या है आपका, कोनेक्री। और यहां पर मुद्रा क्या इस्तेमाल करते हैं आपका, गिनियन फ्रैंक, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन हमारे सामने है, निम्नलिखित में से किस देश ने यह निर्णय लिया था नवंबर के महीने में कि जो लग जो लोग मास्क नहीं पहनते ना उनको कोई भी सेवा प्रदान नहीं की जाएगी? बांग्लादेश, ऑप्शन नंबर हमारा C. Cut to cut question clear करते रहिएगा। बीएसई बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज ने एमएसएमई यानी स्मॉल मीडियम इंटरप्राइज, जितने भी छोटे उद्योग हैं उनके लिस्टिंग में स्टार्टअप का समर्थन करने के लिए किस बैंक के साथ समझौता किया है? तो आईसीआईसीआई बैंक, ऑप्शन नंबर हमारा सी। इसका चेयरपर्सन कौन है? गिरीश चंद्र चतुर्वेदी, हेडक्वार्टर मुंबई में। और इस बैंक का जो टैगलाइन है वो क्या है आपका? हम है ना, ख्याल आपका, ये दोनों है, याद रखिएगा। और इसका गठन कब हुआ था? उन्नीस सौ चौरानवे में। और एक बात याद रखिएगा आप सभी जितने लोग भी देख रहे हैं, बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज का ना चेयरपर्सन बोल सकते हो, सीईओ कौन है ये आपसे पूछेगा, तो वो कौन है? श्री आशीष कुमार चौहान। याद रखिएगा ये क्वेश्चन बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज के चेयरपर्सन और सीईओ का नाम इसलिए भी इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि अभी हाल फिलहाल में एक वेब सीरीज आई है स्कैम 1992 हर्षद मेहता वाला, वो बहुत पॉपुलर हुआ है आज के डेट में और वो स्टॉक से जुड़ा हुआ था, शेयर मार्केट से। और आपको पता है बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज क्या है, शेयर मार्केट का ही गेम है, ठीक है, यहीं से सारा ट्रेडिंग होता है, मेन है ना ये। तो आपके एग्जाम में पूछेगा बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज का सीईओ कौन है, तो आप क्या बोलिएगा? श्री आशीष कुमार चौहान। अगला क्वेश्चन हमारे सामने है, भारत का पहला, यानी भारत का पहला, इसका मतलब ये क्वेश्चन जो है वो इतिहास बन चुका है। भारत का पहला सैंड ड्यून पार्क विश्व बैंक के सहायता से किस राज्य में खोला गया है? यानी कहने का मतलब है ना, ये सैंड मतलब क्या होता है? बालू। यानी जो भी आप बीच देख रहे हैं ना, बीच के अगल बगल में बालू का पूरा पहाड़ ऐसा, ये भारत में पहली बार जो है वो स्थापित किया गया है विश्व बैंक के सहायता से। अब आपको बताना है ये कहां पर, तो गोवा में। कहां पर? ऑप्शन नंबर डी आपका गोवा। गोवा कैपिटल आपका पणजी, मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत, राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी, जस्टिस कौन है? चीफ जस्टिस मुख्य न्यायाधीश दीपंकर दत्ता। लोकसभा सीट यहां पर दो है गोवा में और राज्यसभा सीट आपका एक है। और एक बात, विश्व बैंक का हेडक्वार्टर वाशिंगटन डीसी जो अमेरिका में पड़ता है। गठन कब हुआ था? जुलाई 1944 में। इसका अध्यक्ष कौन है? प्रेसिडेंट तो डेविड मालापास। अगला क्वेश्चन हमारे सामने है, क्वेश्चन क्या बोल रहा है हमारे सामने, निम्नलिखित में से किसे सेशल्स का राष्ट्रपति चुना गया है? इनका नाम क्या है? तो ऑप्शन नंबर आपका डी वेवलेव रामाकलावन, ऑप्शन नंबर डी। और इसका हेडक्वार्टर आपका विक्टोरिया। मुद्रा क्या इस्तेमाल करते हैं आपका? तो रूपी, ये याद रखना है आप सभी को। अगला क्वेश्चन हमारे सामने है, बोलिविया, का प्रेसिडेंट जो है वो किसे चुना गया है? 55% वोट से जो है यह चुनाव जीत चुके थे राष्ट्रपति का, बोलिविया का। क्या नाम है उनका? तो उनका नाम याद रखिएगा आप सभी, Luis Alberto Arce Catacora, option number हमारा डी। और इसका कैपिटल क्या है आपका बोलिविया का? ला पैच सर्क, ठीक है। और मुद्रा क्या इस्तेमाल करते हैं यहां पर? बोलिवियन, ये याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन हमारे सामने है और ये थोड़ा सा ऊपर चला गया है, कोई नहीं, एक मिनट टाइम दीजिएगा, इसको थोड़ा सा नीचे लेकर आते हूं। चलो सही है। यहां पर क्वेश्चन में क्या बोल रहा है आप सभी को? क्वेश्चन में बोला भूटान में भारत की सहायता से, याद रखिएगा आप सभी, मंगदेछू जल विद्युत परियोजना। एग्जाम में अगर ये पूछ दे आप सभी से ये हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट कहां पर है, तो आप क्या बोलिएगा? भूटान में। एग्जाम में पूछेगा। इस परियोजना को सिविल इंजीनियरिंग में उत्कृष्टता के लिए निम्नलिखित में से कौन सा पुरस्कार जीता है इस हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट ने? तो आप क्या बोलिएगा? Option number C, Brunel medal पुरस्कार, ऑप्शन नंबर हमारा सी। और भूटान का कैपिटल तो सभी को पता है थिम्पू, वहां पर मुद्रा क्या इस्तेमाल करते हैं? भूटानीस नुगुल्ट्रम। और एक बात, भूटान के प्रधानमंत्री का नाम क्या है? लोटे सेरिंग, यह भी आपको याद रखना है। क्या नाम है? लोटे सेरिंग। अगला क्वेश्चन हमारे सामने है, अगेन यहां पर ये ऊपर चला गया, इसको थोड़ा सा नीचे लेकर आते हैं। चलो यहां पर एक चीज याद रखिएगा आप सभी, इतने लोग भी देख रहे हैं क्योंकि क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है ये वाला। आप सभी को पता है ना, जो आप फोन में नेट चला रहे हो, इंटरनेट चला रहे हैं फोन में, डेस्कटॉप में, कहीं पर भी अगर आप इंटरनेट चला रहे हैं तो आपकी इंटरनेट का कितना स्पीड है, वो स्पीड कैसे पता लगाते हैं? कौन सा साइट बोल सकते हो जो सबसे जेन्युइन डाटा बताता है कि आपके नेट की स्पीड कौन है? तो ओकला। अब आपको क्वेश्चन ये बताना है, ओकला के अनुसार पूरे वर्ल्ड में स्पीड के मामले में भारत का रैंक क्या है? तो 131, ऑप्शन नंबर हमारा डी। एक नंबर पर कौन है? साउथ कोरिया। साउथ कोरिया एक नंबर पर है। और इंडिया का रैंक क्या है आपका? 131 है। अगला क्वेश्चन हमारे सामने है, ये क्वेश्चन बार बार ऊपर क्यों चला जा रहा है? सैमसंग। यहां पर आपको बताना है किस कंपनी ने अमेजन, आईबीएम को पीछे छोड़कर विश्व के सर्वश्रेष्ठ नियोक्ताओं की फोर्ब्स सूची में स्थान बनाया। यानी जितने भी बेस्ट इंप्लॉयर्स हैं, जितने भी काम करने वाले, जितने भी बेस्ट इंप्लॉय हैं, उसमें सबसे टॉप टॉप कंपनी में कहां के बेस्ट इंप्लॉय हैं? सैमसंग का। याद रखें आंसर क्या होगा आपका? Option number C, Samsung. अच्छा आपको पता है ना सैमसंग किस देश का कंपनी है? तो साउथ कोरिया का, दक्षिण कोरिया की कंपनी है आपका सैमसंग। अगला क्वेश्चन हमारे सामने है, अगेन सैमसंग से क्वेश्चन है और क्वेश्चन हमारे सामने बोल रहा है 78 साल की उम्र में ली कुन ही का निधन हो गया है, वो किस कंपनी के अध्यक्ष थे? तो सैमसंग के, ऑप्शन नंबर हमारा डी। अगला क्वेश्चन हमारे सामने है और ये सारा का सारा ऊपर गया हुआ है ना, कोई बात नहीं। हम्म क्वेश्चन यहां पर बोल रहा है आप सभी को कि निम्नलिखित में से किसने ओस्ट्रावा ओपन डब्ल्यूटीए यानी tennis world tennis association tournament जीता है? तो इनका नाम क्या है? इनका नाम है आपका option number C, Aryna Sabalenka. Option number क्या बोलिएगा? ऑप्शन नंबर आपका डी, ऑप्शन नंबर आपका सी। इन्होंने यह प्रतियोगिता जीता है और ये किस कंट्री को, किस राष्ट्र को जो है वो रिप्रेजेंट करती है? तो आपका बेलारूस। ये भी आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन हमारे सामने है, किस राज्य की सरकार ने प्रत्येक जिले में मानव तस्करी विरोध पुलिस स्टेशन स्थापित करने का निर्णय लिया है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आपको बताना है हर एक जिले में मानव तस्करी को मतलब जो है वो रोका जा सके, इसीलिए हर जिले में, हर डिस्ट्रिक्ट में मानव तस्करी विरोध पुलिस स्टेशन स्थापित करने का निर्णय जो लिया गया है वो उत्तर प्रदेश राज्य सरकार के द्वारा, ऑप्शन नंबर हमारा डी। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ, राजधानी आपका लखनऊ है, राज्यपाल आनंदीबेन पटेल और चीफ जस्टिस कौन है यहाँ? गोविंद माथुर। लोकसभा सीट 80 और राज्यसभा सीट आपका 31 है। अगला क्वेश्चन हमारे सामने है, निम्नलिखित में से किसने भारत और संयुक्त राष्ट्र एक डाक इतिहास पर दार्शनिक प्रदर्शनी का उद्घाटन किया है? जितना भी आपने देखा होगा बहुत सारा स्टैंप पेपर निकलता है या स्टैंप आपने देखा होगा ना, पोस्टल स्टैंप। अगर आप कहीं पर अगर आपको कुछ सेंड करना है तो आप एक एक स्टैंप लगाते हैं, खरीदते हैं, जिससे आपका जो चिट्ठी है वगैरह वो जल्दी मतलब भेजा जा सके। उसके लिए ये सब का जितना भी इतिहास है, इसके लिए इंडिया और संयुक्त राष्ट्र ने एक जो है एग्जीबिशन बोल सकते हो जारी किया है। इसका उद्घाटन किसके द्वारा किया गया था? तो वी मुरलीधरन, ऑप्शन नंबर हमारा क्या? ऑप्शन नंबर हमारा बी। अगला क्वेश्चन हमारे सामने है, निम्नलिखित में से किसने night of the restless spirit story from 1984 यह पुस्तक लिखी है? आप सभी को पता है कोई भी पुस्तक का नाम हिंदी और इंग्लिश में सेम होता है, तो यह जो पुस्तक है यह किसके द्वारा लिखा गया है? तो आपका याद रखिएगा इस पुस्तक के जो लेखक उनका नाम क्या है? सिमरनप्रीत सिंह, ऑप्शन नंबर हमारा बी। जैसे आप सभी देख पा रहे होंगे जो पुस्तक है उसका स्टार्टिंग पेज और ऊपर में ठीक जो है वो राइटर का नाम जो है वो मेंशन किया गया है। अगला क्वेश्चन हमारे सामने, नासा के निम्नलिखित के नासा के निम्नलिखित वेधशाला में से किसने चंद्रमा की सतह पर पानी की खोज की है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भाई, इस क्वेश्चन को बहुत अच्छे से आप सभी देखना। नासा के निम्नलिखित वेधशाला में से किसने चंद्रमा की सतह पर पानी की खोज की है? सोफिया। इस क्वेश्चन को नोट कर लेना आप सभी, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये वाला। नासा का हेड कौन है? जिम ब्रेंडस्टाइन। गठन 1 अक्टूबर उन्नीस सौ अंठावन, हेडक्वार्टर वाशिंगटन डीसी अमेरिका में। अगला क्वेश्चन हमारे सामने है, क्वेश्चन बोल रहा है हमारे सामने, एएसआई के साथ निम्नलिखित में से किस संस्थान ने स्मारकों की बहाली के लिए दो इटालियन संस्थाओं के साथ एक समझौते पर जो है वो डील साइन किया है? अब देखो क्वेश्चन क्या बोल रहा है, जितने भी ना मॉन्यूमेंट्स है, जितने भी स्मारक हैं हमारे भारत में जो पॉपुलर है, जो जिससे इतिहास जुड़ा हुआ है इंडिया का, उसके मरम्मत के लिए ना इटालियन के, इटली के दो संस्था के साथ डील साइन किया गया है। किसके साथ? भारत का कौन सा संस्था के साथ? तो याद रखिएगा आईआईटी कानपुर, ऑप्शन नंबर हमारा सी। अगला क्वेश्चन हमारे सामने, इंडियन पोस्ट, इंडिया पोस्ट ने सीमा शुल्क डेटा के इलेक्ट्रॉनिक विनिमय के लिए किस देश की डाक सेवा के साथ एक समझौते पर डील साइन किया है? तो अमेरिका, ऑप्शन नंबर हमारा सी। अगला क्वेश्चन हमारे सामने जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, छह साल की अंजार मुस्तिन अली किस देश से ICCR Indian Council of Cultural Relation भारतीय संस्कृति संबंध परिषद द्वारा आयोजित वैश्विक कला प्रतियोगिता जीती है? नाम क्या है उनका? अंजार मुस्तिन अली, यह बांग्लादेश की हैं, ऑप्शन नंबर हमारा बी। अगला क्वेश्चन हमारे सामने, एक लाख महिलाओं को डिजिटल कौशल के साथ सशक्त बनाने के लिए एनएसडीसी ने निम्नलिखित में से किस कंपनी के साथ सहयोग किया है? माइक्रोसॉफ्ट, ऑप्शन नंबर हमारा डी। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे सामने, HAL Hindustan aeronautic limited ने प्रोजेक्ट परिवर्तन के लिए किस कंपनी के साथ 400 करोड़ रुपए का अनुबंध किया है? तो किसके साथ किया गया है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, टेक महिंद्रा, ऑप्शन नंबर हमारा डी। अगला क्वेश्चन, ईडीएक्स जो कंपनी है, जो एक एजुकेशन प्लेटफॉर्म है, जो डिजिटल एजुकेशन जितने भी फैसिलिटी है वो देती है, निम्नलिखित में से किस कंपनी ने वैश्विक शिक्षा प्लेटफॉर्म ईडीएक्स के साथ करार किया है? किस कंपनी ने? State Bank of India, option number हमारा बी।
अगला क्वेश्चन हमारे सामने, बहुत important question, most important question, विश्व की सबसे लंबी डूबी हुई सुरंग निम्नलिखित दो देश में से किससे जुड़ेगी? यानी देख लो, अगर आपको क्लियर दिख रहा होगा, देख रहे हैं ना, समुंदर के अंदर से सुरंग है, ये दो देशों को जोड़ेगी और ये 2029 तक खुलेगा। इसका जो संचालन है ना वो 2029 तक जो है वो खुलेगा। यह सबसे लंबा सुरंग है, किस किस देश के बीच में? जर्मनी और डेनमार्क। ऑप्शन नंबर हमारा डी। अगला क्वेश्चन हमारे सामने, केशव भाई पटेल जिनका बानवे वर्ष की आयु में निधन हो गया है, वो किस राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री थे? तो गुजरात के, ऑप्शन नंबर सी। केशव भाई पटेल बानवे वर्ष की आयु में इनका निधन हुआ था, यह गुजरात के पूर्व मुख्यमंत्री थे। वर्तमान में गुजरात के मुख्यमंत्री कौन है? विजय रूपानी। लोकसभा सीट 26, राज्यसभा सीट 11। विक्रमनाथ यहां के मुख्य न्यायाधीश, आचार्य देवव्रत यहां के राज्यपाल, गांधीनगर यहां का राजधानी। अगला क्वेश्चन हमारे सामने है, भारतीय सेना के द्वारा व्हाट्सएप के जैसा एक संदेश चैट या बोल सकते हो मैसेंजर बोल सकते हो, एक मैसेज वाला एप्लीकेशन बोल सकते हो, जो लॉन्च किया गया है भारतीय सेना के लिए, ठीक है, स्पेशली जो सुरक्षित है, जो सिक्योर है, उस एप्लीकेशन का नाम क्या है जो डिट्टो व्हाट्सएप की तरह है, जो स्पेशल इंडियन आर्मी के लिए बनाया गया, S A I, option number हमारा डी। अगला क्वेश्चन हमारे सामने है, निम्नलिखित में से किस राज्य में तीन हजार रुपए की मासिक वित्त सहायता प्रदान करने के लिए युवा अधिवक्ता कल्याण कोष जो है वो शुरू किया गया है? देखो, जितने भी नौजवान आप बोल सकते हो वकील है, लॉयर है, एडवोकेट है, जो भी है, उनको ना प्रति माह तीन हजार रुपए जो है वो दिए जाएंगे सहायता के रूप में। और इस, इस योज, किस योजना के तहत? तो योजना का नाम भी आपको याद रखना है, जितने लोग भी देख रहे हैं याद रखिएगा, यंग एडवोकेट वेलफेयर फंड, ठीक है, ये लॉन्च किया गया है तमिलनाडु राज्य सरकार के द्वारा, ऑप्शन नंबर हमारा बी। चेन्नई राजधानी है, इडापडी के पलानीस्वामी। राज्यपाल कौन है आपका? बनवारी लाल पुरोहित। अमरेश्वर प्रताप शाही यहां के मुख्य न्यायाधीश। लोकसभा सीट 38, राज्यसभा सीट आपका 18। अगला क्वेश्चन हमारे सामने है, निम्नलिखित में से कौन सा देश एससीओ शंघाई कॉर्पोरेशन ऑर्गेनाइजेशन मंत्रियों की विदेश अर्थव्यवस्था और विदेश व्यापार की 19वीं बैठक की मेजबानी कर रहा है? इंडिया, याद रखिएगा, उन्नीसवां यानी 19 SCO minister of foreign economic and foreign trade का जो ये मीटिंग जो ये हुआ था आयोजन, यह कौन सी कंट्री इसको होस्ट किया था? तो भारत, ऑप्शन नंबर हमारा डी।
अगला क्वेश्चन हमारे सामने है, निम्नलिखित में से किस बैंक को लगातार बारहवें वर्ष के लिए एशिया का सबसे सुरक्षित बैंक नामित किया गया है? लगातार बारहवें साल, डीबीएस बैंक, ऑप्शन नंबर हमारा डी। ये सब क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन हमारे सामने, मेसत यिलमाज जिनका निधन बहत्तर वर्ष की उम्र में हुआ था, वह किस देश के पूर्व प्रधानमंत्री थे? टर्की के, ऑप्शन नंबर हमारा डी। टर्की का वर्तमान में राष्ट्रपति कौन है? आपसे प्रधानमंत्री ने राष्ट्रपति पूछेगा, लिख कर ले लो, याद रखिएगा, रेसेप तैयिप एर्दोगन। और मुद्रा Turkish lira, capital Ankara Turkey का। अगला क्वेश्चन हमारे सामने, कैबिनेट समिति ने पूरे भारत में चुनिंदा बांधों की सुरक्षा और प्रदर्शन में सुधार के लिए कितने करोड़ की परियोजनाओं के लिए मंजूरी दी है कैबिनेट सेंटर के द्वारा? कितना का? दस हजार दो सौ ग्यारह करोड़ रुपए। जितने भी इंडिया में डैम हैं उनको सुधारा जाएगा, उनको ठीक किया जाएगा, इसके लिए केंद्र सरकार के द्वारा दस हजार दो सौ ग्यारह करोड़ रुपए की जो है वो राशि आवंटित की गई है। अगला क्वेश्चन हमारे सामने है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने सत्रह सत्रह एकड़ में फैले आरोग्य वन का उद्घाटन किया है। आरोग्य वन का उद्घाटन किस राज्य में किया गया है जो सत्रह एकड़ में फैला हुआ है? गुजरात में, ऑप्शन नंबर डी। देख रहे हैं आरोग्य वन विभाग गुजरात, याद रखिए कम से कम बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये सारे। अगला question, India International Film Festival of Boston में लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से किसे नवाजा गया? ओमपुरी, ऑप्शन नंबर हमारा सी। अगला क्वेश्चन हमारे सामने, कोरोना वायरस पर दुनिया की पहली वैज्ञानिक पुस्तक क्या नाम है? बाय बाय कोरोना, निम्नलिखित में से किसके द्वारा लिखा गया है? ये वाला प्रदीप श्रीवास्तव, ऑप्शन नंबर हमारा बी। अगला क्वेश्चन हमारे सामने, निम्नलिखित में से किस फिल्म ने चौदहवें एशिया फिल्म पुरस्कार में सर्वश्रेष्ठ मूल संगीत जीता है? गली बॉय, ऑप्शन नंबर हमारा डी, गली बॉय। अगला क्वेश्चन, डिजिटल सेवा प्रदान करने के लिए किस कंपनी ने इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन के साथ सहयोग किया है? डिजिटल सेवा का फैसिलिटी देने के लिए कौन सी कंपनी ने इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन के साथ डील साइन किया है? तो आपका आईबीएम, ऑप्शन नंबर हमारा डी, याद रखिएगा क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन हमारे सामने है, कितना मेगावाट वाटिका अक्षय पार्क, एक बात आप याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये वाला, जितने लोग भी देख रहे हैं याद रखिएगा। जो आप, आपको पता है ना, राजस्थान का जो बॉर्डर है वो पाकिस्तान से जुड़ा हुआ है, वहां पर ना जो एक मेमोरेंडम साइन किया गया है, किसके साथ? National thermal NTPC, national thermal power corporation और solar energy corporation of India के साथ वहां पर ना एक मेगावाट रिन्यूएबल पार्क जो है वो स्थापित किया जाएगा। कितने वाट का? आठ हजार, आठ हजार मेगावाट का। ऑप्शन नंबर हमारा डी। कहां पर? जो पाकिस्तान और राजस्थान से जो बॉर्डर टच होता है ना वहां पर। और ये स्थापित कौन करेगा? NTPC, national thermal power corporation, किसके साथ मिलकर? Solar energy corporation of India के साथ मिलकर। Question cut to cut clear. अगला क्वेश्चन यहां पर बोला है आपका स्पोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया खेल ढांचे को विकसित करने के लिए SAI sport authority of India और किस राज्य की सरकार के बीच एक समझौते पर डील साइन हुआ है? ये फोटो आप काट दीजिएगा, गलत लगा हुआ है। तो अरुणाचल प्रदेश के साथ आपका ऑप्शन नंबर बी। और आज का पहला क्वेश्चन यहीं से आप सभी के लिए निकल कर आता है। अरुणाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री का नाम, राज्यपाल का नाम, यहां पर लोकसभा सीट कितना है, राज्यसभा सीट कितना है, यहां के चीफ जस्टिस का नाम क्या है और यहां के कैपिटल क्या है। ये चीज आपको अरुणाचल प्रदेश के बारे में कमेंट कर कर बताना है। यह आप सभी का आज का पहला क्वेश्चन है और सारे दिन करंट अफेयर जो है वो अप टू डेट करूंगा। अगला क्वेश्चन हमारे सामने, निम्नलिखित में से कौन भारतीय एयर कैरियर प्रमुख बनने वाली पहली महिला बन गई है? देखो फोटो जो है इनका ऊपर चला गया है। कौन है ये? इनका नाम है Harmanpreet Singh, option number C. Question important है, इतिहास बन चुका है। क्यों भैया? देखो क्वेश्चन क्या बोल रहा है, निम्नलिखित में से कौन भारतीय एयर कैरियर का प्रमुख बनने वाली पहली महिला बन गई है? हरमप्रीत सिंह, ऑप्शन नंबर हमारा सी। अगला क्वेश्चन हमारे सामने, निम्नलिखित में से कौन निजी इक्विटी फर्म जिसका नाम क्या है, जिसका नाम है आपका कार्लियली में वरिष्ठ सलाहकार के रूप में शामिल के लिए तैयार है? क्या नाम है उनका? आदित्य पुरी, ऑप्शन नंबर हमारा डी। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसे electronic sector skill council of India के सीईओ के रूप में नियुक्त किया गया है? अच्छा, electronics sector skill council of India का सीईओ किसे बनाया गया है? पीवीजी मेनन, ऑप्शन नंबर हमारा डी। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसे मुंबई पोर्ट ट्रस्ट के अध्यक्ष चेयरपर्सन के रूप में नियुक्त किया गया है? मुंबई पोर्ट ट्रस्ट का चेयरपर्सन किसे बनाया गया है आपका? राजीव जलोटा, ऑप्शन नंबर हमारा सी। अगला क्वेश्चन, नहीं ये आज का अंतिम क्वेश्चन था। क्वेश्चन क्लास बहुत स्पीड करवाए हैं और आज सारा दिन में कम से कम 9 दिसंबर तक का करंट अफेयर आज अप टू डेट करना है और कल से क्लास आपका रेगुलर स्टार्ट होगा कुछ नए स्ट्रैटेजी के साथ कि अंतिम 20 दिन में आप क्या क्या कर सकते हैं एग्जाम में जाने से पहले। और एप्लीकेशन पर आज शाम से आपको मॉक टेस्ट या कल सुबह से मॉक टेस्ट जो है वो अप टू देखने को मिलेगा। क्लास अच्छा लगा होगा लाइक कर दीजिएगा और जो भी शिकायत है आप कर सकते हैं।